Hello everyone, welcome back to my YouTube channel biodiversity science. आज हम पढ़ेंगे एक और cell organelles के बारे में जो कि है Vacuoles. अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया? Mitochondria, Golgi apparatus, endoplasmic reticulum और Lysosomes. और आज पढ़ेंगे हम Vacuoles. तो चलो स्टार्ट करते हैं हम कि Vacuoles को किसने डिस्कवर्ड किया। वैक्यूल को एंटोनी वैन लीवेनहॉक ने इन 1676 में इसको डिस्कवर्ड किया, यानी इसकी खोज की थी। अब इसके स्ट्रक्चर के बारे में जानते हैं। Vacuoles जो होते हैं ये भी मेम्ब्रेन बाउंड organelles होते हैं, यानी ये भी मेम्ब्रेन से घिरे हुए होते हैं। ये एनिमल और प्लांट्स दोनों में पाए जाते हैं। जैसे कि आपको दिख रहा है फिगर में कि ये एनिमल और प्लांट्स दोनों में है, ठीक है। इसके पास एक स्पेशलाइज्ड Lysosomes होता है, इनके अपने एक स्पेशलाइज्ड लाइसोसोम होता है जिसका काम होता है यहाँ पे हैंडल वेस्ट प्रोडक्ट, यानी वेस्ट प्रोडक्ट को हैंडल करना। अब हैंडल का मतलब क्या हो गया यहाँ पे कि वेस्ट प्रोडक्ट को लेता है ये और फिर उसको सेल से बाहर निकालता है, ये इसका काम हो गया। अब अभी हमने पढ़ा कि जो ला-, अ, Vacuoles है वो प्लांट्स और एनिमल्स दोनों में पाए जाते हैं। तो एनिमल सेल में Vacuoles कैसे होते हैं? एनिमल सेल में Vacuoles जो होते हैं वो स्मॉल होते हैं, यानी छोटे होते हैं। साइज़ इनकी कैसी होती है? छोटी होती है। टेम्पररी होते हैं, यानी कभी ये रहेंगे कभी नहीं रहेंगे, कभी दिखेंगे नहीं दिखेंगे, ऐसा होता है। और ये जो Vacuoles है एनिमल सेल में ये स्टोर करता है, कुछ ना कुछ स्टोर करता है। तो क्या स्टोर करता है ये? ग्लूकोज, ग्लाइकोजन और प्रोटीन को। तो एनिमल सेल के Vacuoles में क्या-क्या है? पहली तो ये स्मॉल होता है, टेम्परेरी होता है, कभी दिखेंगे कभी नहीं दिखेंगे। ये स्टोर करेगा ग्लूकोज को, ग्लाइकोजन को और प्रोटीन को। अब पढ़ते हैं हम लोग कि Vacuoles इन प्लांट सेल्स, यानी प्लांट सेल्स में Vacuoles कैसा होता है। तो प्लांट सेल्स में Vacuoles होता है लार्ज, यानी दिखने में वो लार्ज होंगे और डिस्टिंक्ट हो गए, यानी हमको अच्छे से माइक्रोस्कोप में जब भी हम देखेंगे तो प्लांट सेल में हमको Vacuoles अच्छे से दिखाई देगा, ठीक है। और ये, ये परमानेंट होते हैं, जो एनिमल सेल की तरह नहीं, टेम्परेरी नहीं होते। ये एनिमल सेल में टेम्परेरी होते हैं, यानी कभी दिखेंगे कभी नहीं दिखेंगे, कभी आएँगे कभी नहीं आएँगे। लेकिन प्लांट सेल में ये परमानेंट होते हैं। क्यों परमानेंट? क्योंकि इनकी साइज़ कितनी होती, कैसी होती है? लार्ज होती है, और माइक्रोस्कोप से देखने में ये अच्छे से हमें दिखाई देते हैं। अब ये लार्ज है तो कुछ ना कुछ स्टोर करेगा। स्टोर शेल शेप, यानी शेल शेप यहाँ पे क्या होता है? शेल शेप का मतलब होता है amino acid, sugar, organic acid, ये तीन चीज़ को ये स्टोर करता है Vacuoles में। अब इसका काम क्या है? Plants vacuole provide turgidity and rigidity, यानी ये प्लांट्स वैक्यूल जो है बहुत मजबूत होते हैं और इसको एक शेप देते हैं, एक आकार देते हैं, जिसकी वजह से ये मजबूती से उसको मेम्ब्रेन बाउंड किया रहता है। सेंट्रल वैक्यूल ऑफ स्मॉल, अब प्लांट्स के जो Vacuoles होते हैं, यानी सेंट्रल Vacuoles जो होते हैं, जैसे कि आपको फिगर में दिख रहा है, ये क्या होते हैं? 50 से 90% बढ़ जाते हैं, यानी इनकी जो सेल वॉल्यूम है ये 50 से 90% पूरा वॉल्यूम कवर कर लेता है प्लांट में, यानी इसकी साइज़ 50 से 90% बढ़ जाती है और ये पूरे सेल को कवर कर लेता है।
ठीक है, यानी आधे से ज़्यादा पार्ट इस सेल का ले लेता है अपने Vacuoles के लिए। तो हमने क्या पढ़ा अभी कि ये भी मेम्ब्रेन बाउंड organelles होता है, ये एनिमल्स और प्लांट्स दोनों में पाए जाते हैं। इनके पास एक अपना, आ, स्पेशलाइज्ड Lysosome होता है जिसका काम होता है क्या, हैंडल टू वेस्ट प्रोडक्ट, यानी वेस्ट प्रोडक्ट को हैंडल करना। अब यहाँ पे हैंडल्स का, अ, मतलब क्या हो गया कि वेस्ट प्रोडक्ट को लेना और फिर उसको बाहर निकाल देना, ये हुआ। अभी हमने पढ़ा कि Vacuoles एनिमल सेल्स में कैसे होते हैं, स्मॉल होते हैं, छोटे होते हैं, टेम्पररी होते हैं, कभी रहेंगे कभी नहीं रहेंगे। ये स्टोर करते हैं अपने अंदर क्या, ग्लूकोज को, ग्लाइकोजन को और प्रोटीन को। ये हो गया एनिमल सेल्स में। और Vacuoles in plant cells, plant cells में Vacuoles कैसे होते हैं, लार्ज होंगे, डिस्टिंक्ट होंगे यानी बड़ा होगा और अच्छे से दिखाई देगा, परमानेंट होगा। ये एनिमल सेल की तरह कभी आएँगे कभी जाएँगे ऐसा नहीं रहेगा, ये परमानेंटली हमको वहाँ दिखेगा। स्टोर शेल शेप, यानी ये अब, अब लार्ज है, परमानेंट है, तो कुछ ना कुछ स्टोर करेगा। तो शेल शेप का मतलब हो गया क्या, amino acid, sugar, organic acid को ये स्टोर करेगा। प्लांट्स Vacuoles जो होते हैं वो उनको मजबूती देते हैं, जिससे वो क्या करे, मेम्ब्रेन बाउंड organelles अच्छे से उसको मजबूती देते हैं, आकार देते हैं, साँचा देते हैं। सेंट्रल Vacuoles जो होते हैं इनमें, मतलब कुछ प्लांट्स में सेंट्रल Vacuoles जो होते हैं वो इतना बढ़ जाते हैं कि सेल का 50 से 90% भाग कवर कर लेते हैं। तो आई होप गाइज आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि Vacuoles क्या है, इसको किसने डिस्कवर्ड किया है। अगर अच्छा लगे तो please subscribe my channel. Thank you.